आइए अब आपको सीधे लिए चलते हैं। Rakesh Tikait हमारे साथ भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता और नेता जुड़ रहे हैं। Rakesh Tikait जी, पिछले दिनों काफी सक्रिय हैं आप, कहां कहां पर घूमे हैं और क्या दिख रहा है आपको uttar pradesh में और क्या कह रहे हैं लोगों से?
नहीं, हम तो राजस्थान में भी गए थे, वो भी बता दो। राजस्थान में भी तो गए थे, वहां भी किसानों की जमीन नीलाम हो रही थी, उसको भी बचवा का है।
आप बताइए ना, सारा बताइए, सारा बताइए। राजस्थान भी गए, यूपी भी गए, क्या बोल रहे हैं लोगों से?
नहीं बता तो रहे ना, जहां जहां पे भी किसान, जहां भी किसानों को दिक्कत होगी वहां जाएंगे।
हम्म।
अभी देवास मध्य प्रदेश, वहां पे बाजरे की टोलियां खड़ी हुई है, उसकी जवार की, वो उनको 25 दिन हो गए, उनका तुलाई नहीं हो रही है एमएसपी पे।
हम्म।
वे वहीं खड़े लोग बरसात में और सर्दी में वहीं ठिठुर रहे,
हम्म।
वो भी दिखा रहे, उसका भी ट्वीट अभी करेंगे, वे पूरी वीडियो उनकी भी आने लग रही है।
हम्म।
जहां पे किसान की समस्या होगी हम वहां पे जाएंगे। अभी जो मैं सुन रहा था, अभी जो सबके बयानबाजी चल रहे, पिछले जो एक महीने से जो पॉलिटिकल पार्टियां,
बिल्कुल,
जो खास करके जो सरकार जो जाना चाहती है, वो जो प्रचार करना चाहती है, वे जो प्रवचन देना चाहती है, जो यहां पे हिंदू मुस्लिम और जिन्ना जो ढाई महीने के uttar pradesh के सरकारी मेहमान बनकर आ रहे हैं, उसको जनता सुनना नहीं चाहती। जनता सुनना चाहती है विकास को, जनता सुनना चाहती है बेरोजगारी को, फसलों के रेट को, जो पढ़ाई बंद हो रही उसको, हॉस्पिटल को, इस पर जाना चाहती है। हमने सब जनता से अपील कर रहे हैं कि ढाई महीने के प्रवास पे सरकारी मेहमान हैं, इनकी तरफ जाना ही नहीं। देश के गृह मंत्री कराने में या किसी भी उसमें पर्चे बांट रहे घर घर जाके।
हम्म।
प्लान तो पूरे देश से, गांव से प्लान हुआ है।
हम्म।
प्लान क्यों हो रहा है गांव से? काम उस पर करने की जरूरत है। प्लान क्यों हो रहा है?
हम्म।
जो दुकानदार था वो अपने रोजगार की तलाश में प्लान करके गया, जिसको गांव में अपनी वे थे भाई प्लान तो मोदी जी ने और अमित शाह ने भी करा, क्या ये अपने गांव में है वहां के वहीं, क्या इन्होंने प्लान नहीं करा? क्या अपने गांव से लोग शहरों की तरफ रोजगार की तलाश में नहीं आते? प्लान किसने नहीं करा? प्लान तो हमने भी करा, हम भी गांव सिसोले से उठकर मुजफ्फरनगर में आए तो हमने भी प्लान करा। प्लान एक विकास का सिद्धांत है, प्लान करना। अगर कोई भी इंडस्ट्रीज आप लगा दो, अगर वह चलेगी नहीं तो प्रोडक्शन नहीं दे सकती।
हम्म।
प्लान तो होता है देश में, लेकिन प्लान को मुद्दा बना के और BJP का तो हमने कहा कि वोट कैसे मिलेगी।
राकेश जी, लेकिन BJP कहती है, बीजे जी हाँ, BJP कहती है कि वो पलायन बेहतर बेहतर जी सवाल सुन लीजिए, हाँ सवाल सुन लीजिए। उनका ये आरोप है सर कि वो पलायन दरअसल हिंदू मुस्लिम के आधार पर ध्रुवीकरण किया गया था।
हाँ, सवाल बता दो।
नाहिद हसन जैसे लोगों ने उकसाया था कि यहाँ पर जो हिंदू व्यापारी हैं उनसे सामान मत खरीदो, और बहुत ज्यादा नफरत होने की वजह से पलायन हुआ। तो इस पर आपका जवाब। और साथ ही अब वो कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी ने नाहिद हसन को ही टिकट दे दिया है, वो जेल में है, इस पर आपकी क्या राय है?
मतलब हमारा हमने ये है कि हम हमने हमने ये है कि जो इनका ढाई महीने का प्रवास है, सरकारी मेहमान बन के हिंदू मुसलमान और जिन्ना, पाकिस्तान भी था वो छूट गया, वो इनके लिस्ट में से निकल गया किसी कारण से, नहीं तो ये तीनों थे और इसी में ही ये वोट तलाश कर रहे, वोट इसमें से नहीं मिलेगी।
हम्म
ये कितना भी ये धक्का देने की कोशिश करेंगे ना इस गाड़ी को, जनता ने कह दिया या स्टार्ट नहीं होगी। हमने कहा भाई इस ऐसी गाड़ी को जो बांटती हो, इस गाड़ी को स्टार्ट मत होने दो अब क्या, तो स्टार्ट नहीं हो रही।
हम्म
ये चाबी लगा रहे, सर्दी है, लुक दिखा रहे।
हम्म
पहले एक ट्रैक्टर आता था, उसको आग दिखाकर उसको चालू करते थे वैसे स्टार्ट। तो ऐसे ही ये सरकार उसी फार्मूले को अख्तियार कर रही कि इसको हैंडल मारने की कोशिश कर रही। दिल्ली सरकार भी उठ के uttar pradesh में या गांव में पर्चे बांट रहे, भाई स्टार्ट हो जाओ।
जी हम्म
लेकिन जनता स्टार्ट नहीं होने की इस मुद्दे पे। जनता मुद्दे पे स्टार्ट होगी, एजुकेशन पे, हॉस्पिटल पे, सड़कों के ऊपर, इन पे स्टार्ट होगी।
हम्म
इस पे बात करनी चाहिए। हमने कहा कि 25 साल की एक नेशनल पॉलिसी देश की बन जाए, उसमें सारी पार्टियां हों। ये तो चुनाव हो जाएगा, इसके बाद में बना लो।
ठीक है।
और उस पॉलिसी पे ही देश में काम करना चाहिए। किसी की भी सरकार आए फिर उस पॉलिसी पे काम करे तो ये देश आगे बढ़ेगा, नहीं तो देश तो गड्ढे में जाने लग रहा। मतलब कहां लेकर जाना चाहते हैं?
नहीं, ये समाजवादी पार्टी ने जो नाहिद हसन को टिकट दिया है ये ठीक है सर?
अस्सी और बीस, मतलब यही रहेगा क्या देश में?
सर सर समाजवादी पार्टी ने नाहिद हसन कैराना से टिकट,
मैं मैं कह रहा कि नाहिद हसन कोई ये होगा क्या कि देश का वो कर रहा, अरे दे मतलब सबकी लिस्ट निकाल लो, कौन कौन नाहिद हसन देश में है,
हम्म
मतलब सबकी निकाल लो ना, किस किस पे मुकदमे है, क्या है। मतलब मुद्दा बनाना चाह रहे हैं, ये मुद्दा नहीं बनने का इन पर किसी पे, मुद्दा बनेगा विकास का, उस पे काम करो, उसी पे ही ये देश चाहता है। जो गांव के लोग हैं वे उसी पे ही चाहते हैं।
हम्म
ये पहला फार्मूला चल गया इनका, अब नहीं है चलने का। ये कितना भी स्टार्ट कर लो इसी इस सिस्टम को, ये स्टार्ट होने वाला है नहीं। हमने कहा कि ये ढाई महीने के प्रवास पे है, पंद्रह मार्च को यहां से ये मुद्दा चला जाएगा। ये प्रवचन देंगे, ये सरकारी मेहमान है, प्रवचन देंगे, इनके प्रवचन को सुन जरूर लेना, उस पर आमादा नहीं होना।
तो आपके मुताबिक जो आपको लग रहा है BJP हार रही है, आपको लग रहा है?
क्यों ऐसे उसमें कर रहे हैं कि भाई फिर उसको स्टार्ट, हमें नहीं पता कौन हार रहा कौन जीत रहा, हमें नहीं पता कौन हार रहा कौन जीत रहा, ना हम इस उस पर जा रहे।
अभी तो आपने कहा कि इनकी गाड़ी नहीं स्टार्ट होगी।
लेकिन ये मुद्दा जनता को पसंद नहीं है, ये मुद्दा जनता को पसंद ही नहीं है। हर चीज एक ही दवाई काम नहीं करती, वो चल गई एक आध बार इनकी दवाई, हर बार नहीं चल देगी। ये कितना भी स्टार्ट करके देख लो, स्टार्ट नहीं होगा,
हम्म।
कुछ नहीं होना इसमें। अब अब दूसरे इशू लेकर आवे, ये लेकर आवे कि हम इतने हॉस्पिटल बनाएंगे, सड़कें बनाएंगे, बच्चों के स्टेडियम बनाएंगे। भाई हरियाणा सरकार भी तो इन्हीं की है, वहां पर हर गांव में स्टेडियम है, वहां पे वहां के बच्चे जाते हैं, अपने ट्रेनिंग करते हैं, हेल्थ का ध्यान रखते हैं, खेल वहां पे जाते हैं। हमारे बच्चे क्या है uttar pradesh में, सड़कों के ऊपर दौड़ते हैं, उनके एक्सीडेंट होते हैं बच्चों के, उस पर कोई ध्यान नहीं है बच्चों के, उस पर उस पर स्टार्ट कर रहे, उस पर स्टार्ट कर रहे, वो नहीं होगा। आप स्टेडियम कितने बनाए आप ये बता दो। हर गांव में गांव समाज की जमीन है, उसमें स्टेडियम बनाते ना कि हमने बच्चों के लिए और यूथ के लिए ये काम करा है। कुछ नहीं करा। देश को बेरोजगार करने का प्लान चल रहा है, देश को मजदूर कॉलोनी बनाने का प्रयास चल रहा है कि देश में सस्ता मजदूर हो, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में काम करेगा। इस जमीन को कब्जाने का प्रोग्राम है, ये पॉलिसी इनको तय करनी पड़ेगी।
अच्छा,
अपनी फसलें किसान आधे रेट में बेच रहा है, मजदूर को मजदूरी नहीं है। सिलेंडर कहां जा रहा है? ये जंगल धीरे धीरे खड़े होंगे। जो नेशनल पॉलिसी पे उस पर कोई काम नहीं कर रहा, जंगलों का कटान हो रहा है। एक एक हजार रुपए का सिलेंडर हो गया तो जो महिलाएं हैं वे फिर लकड़ी में अपनी रोटियां सेक रही है, उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं है। नेशनल पॉलिसी पे किसी भी सरकार का कोई ध्यान नहीं है। सिर्फ एक है कि वोट कैसे मिलेगी, वोट चाहिए। देश भट्टे में जाओ, देश गड्ढे में जाओ, उसका कोई मतलब नहीं। और हमने कहा भाई जिसको अब चुनाव लड़ना है वो लड़ लो, लेकिन जो सरकारी अधिकारी होंगे वे जिस दिन गिनती होगी ना उस दिन पंद्रह हजार वोट अपनी जेब में लेकर जाएंगे वे बूथ पे। क्या हो रहा है देश में? पंद्रह हजार वोट प्रशासन का अधिकारी अपनी जेब में लेकर जाएंगे वे, सरकारी वोट होंगी वे। सब जानता है देश का नौजवान, देश की जनता सारी जान रही है कि क्या पॉलिसी चल रही है।
नहीं, इस, इसका क्या मतलब है?
विकास के उस पर काम करो तो ये देश बचेगा, नहीं तो, तो गड्ढे में लग रहे लेकर जाने इसको।
ये जो आपने कहा सर, ये समझ नहीं आई बात। आप क्या कह रहे हैं टिकैत साहब? आप कह रहे हैं कि अपनी जेब में ये सरकारी लोग जो वोट लेकर जाएंगे वो क्या करेंगे?
हाँ जाएंगे, आ जाएगी समझ में तो सब आवे आपकी, आप बताना क्यों चाहेंगे भाई?
अरे
वोट डालने का अस्सी साल से ऊपर के आदमी कहाँ वोट डाल लेंगे?
अच्छा,
और जो मिलिट्री फोर्स में जो लोग हैं वे कहाँ वोट डाल लेंगे?
हम्म,
उनके जो अधिकारी हैं उनको कहाँ कह रहे हैं कि कहाँ वोट डाल लो? उनकी जो वाइफ है उनको भी कह रहे हैं कि कहाँ वोट डाल लो। वो जाएंगे, सब जाएंगे, सब आपको पता है कि वे कहां जाएंगी।
अच्छा, आप कह रहे हैं कि अभी से ये लोग वोट फिक्सिंग कर रहे हैं।
लेकिन हमारा यह है कि सरकार किसी की भी, अरे कर रहे हो तो आप दिखा दो, आप में हिम्मत हो तो दिखाने की दिखा दो।
आप तो हिम्मत दिखा नहीं रहे हो सर, खुल के बोल नहीं रहे हो, कह रहे हो कि मैं समझ रही हूँ, मैं समझ रही हूँ।
क्या सरकारी कर्मचारी की विचारधारा एक ही होगी?
आप अगर स्पष्ट बोलेंगे तो दर्शक भी समझेंगे ना।
मैं अरे बोल, अरे आप बोल रहे तो आप बोल रहे तो आ, हम हम बोल बोल रहे तो आप दिखा रहे तो हम बोल रहे।
बोलो ना, बोलो ना टिकैत साहब, बोलिए।
हमने ये कहा है कि क्या जो सरकारी कर्मचारी है सरकार को ही वोट देगा, वो जिसकी सरकार है उसको स्वतंत्र छोड़ दो, वो दे देगा जिसको दे देगा वोट।
हाँ, हम्म, पर ये तो हमेशा से होता आया ना, चूंकि वो नौकरी, हाँ हाँ,
लेकिन यह है कि सरकार किसी की भी बनो, हमको उससे कोई, हाँ हमको उससे नहीं है कि सरकार किसकी बने, लेकिन सरकार अब नेशनल पॉलिसी पे बने, वो देश के लिए काम करें।
हम्म
अगर ये इतने ही बड़े हिंदूवादी रूप बन रहे हैं कि सर्टिफिकेट हिंदू का यही देंगे, ये कोरोना जो मदरसे खुल रहे हैं उसमें करो कि तीस परसेंट बच्चे हिंदू के पढ़ेंगे उसमें, और एजुकेशन देश में एक होगी। पढ़ाओ अपने बच्चों को नहीं स्कूलों में, ले एक नेशनल जो पॉलिसी है एजुकेशन की, एक पॉलिसी लेकर जाओ, एक सिलेबस होगा देश में। जितने भी मदरसे स्कूल जो भी ये चल रहे हैं इनमें सब में एक सिलेबस होगा। और कहीं ये लगता है कि मुसलमान अपने बच्चों को पढ़ा रहा है, वो अलग मदरसे खुल रहे हैं, उसमें करो कि तीस परसेंट बच्चे हमारे पढ़ेंगे, और जो हिंदू के ठेकेदार बन रहे अपने बच्चों को उन्हीं में पढ़ाओ। सरकारी टीचर तो है ना सब में, उनकी भी तनख्वाह जा रही, इनसे भी जाएगी। लेकिन ये तो तोड़ने का काम करेंगे, इनको किसी एजुकेशन से कुछ नहीं लेना। देश को लेबर कॉलोनी बनाने का षड्यंत्र इनका है, वो मंसूबे इनके कभी कामयाब नहीं होंगे।
हम्म हम्म
देश में हिंदू मुस्लिम और जिन्ना का भूत uttar pradesh में ढाई महीने के लिए है, सरकारी मेहमान हैं, सरकारी स्पीच देंगे ये सारे लोग, उनकी स्पीच में जनता को नहीं आना।
हम्म
ये हमने जनता को कहा अपने विकास पे काम करो, जहां जिसको वोट देनी अपना शांति से वोट दे लेना,
हम्म बहुत बहुत धन्यवाद आपका
जहां देनी शांति से अपना वोट दे लेना, अब का तो घूमने की भी जरूरत नहीं। धन्यवाद जी, धन्यवाद साहब, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत धन्यवाद आपका राकेश टिकैत जी, प्रवक्ता भारतीय किसान यूनियन के, जिन्होंने कहा कि वो ये मानते हैं कि जिन्ना सरकारी मेहमान के तौर पर अभी चुनावों के पहले आए हैं और जनता को वो ये कह रहे हैं कि इनकी बातों में मत उलझना, विकास के मुद्दे पर ही इस बार चुनाव होने चाहिए।